घर में घर में सप्ताह में एक बार सामूहिक पूजा जरूर करिए। देखिए, कोई भी धर्म हो, हिंदू धर्म हो, ईसाई धर्म हो, क्रिश्चियनिटी हो, इस्लाम हो, सिखिज्म हो, कोई भी धर्म हो, हर धर्म में कहा गया कि एक साथ बैठ करके प्रार्थना करनी चाहिए। हर धर्म में ऐसा कहा गया। क्यों? साथ में बैठ करके प्रार्थना करने से बहुत सारी शुभ तरंगें पैदा होती हैं, शुभता पैदा होती है। तो आप अपने घर में पति पत्नी है, बच्चा है, माता पिता है, सब लोग सप्ताह में एक दिन शनिवार रविवार जब भी आपको ठीक लगे पूजा स्थान पर बैठ के सुंदरकांड पढ़ लीजिए, विष्णु सहस्त्रनाम पढ़ लीजिए, एक साथ भगवान राम की स्तुति कर लीजिए, आरती कर लीजिए। सामूहिक पूजा अगर करें तो बहुत अच्छा रहेगा। और देखिए, घर में कलह कलेश कम से कम करिए। जिन घरों में कलह कलेश होता है वहां पर पैसा टिक नहीं सकता, वहां पर पैसा रुक नहीं सकता, और ऐसे घरों में कभी भी शुभता नहीं होगी। जिस घर में कलह कलेश होगा, घर के ज्यादा लोग बीमार रहेंगे। घर के मुख्य द्वार पर वंदनवार लगाइए। नियमित रूप से सप्ताह में एक बार आम के पत्तों का या अशोक के पत्तों का वंदनवार घर के मेन डोर पे लगाइए। वैसे इसको लगाते हैं शुभ कार्य होते समय, लेकिन अगर आप लगा देंगे, लगाते रहेंगे तो आपके घर में शुभ कार्य होते रहेंगे। और घर में नियमित रूप से भजन कीर्तन होना चाहिए। भजन कीर्तन की महिमा पर कभी चर्चा करेंगे कि भजन कीर्तन कितनी अहम चीज है हमारे धर्म के लिए, हमारे जीवन की शुभता के लिए। नारद ने एक बार भगवान विष्णु से पूछा कि प्रभु आप रहते कहाँ हैं? आप क्षीर सागर में तो सोते हैं, लेकिन दुनिया में आप कहाँ रहते हैं? तो भगवान विष्णु ने बड़ा मीठा उत्तर दिया, बड़ा सुंदर उत्तर दिया। उन्होंने कहा, नाहम वसामि वैकुंठे, हे नारद मैं वैकुंठ में नहीं रहता। योगी नाम हृदय नवा, योगियों के हृदय में भी नहीं रहता। जो तपस्या करते हैं आंख बंद करके दिन भर योग साधना करते हैं, वहां भी नहीं रहता मैं। फिर कहां रहता हूं? मद भक्ता यत्र गायन्ति तत्र तिष्ठामि नारदः। हे नारद, जहां मेरे भक्त मेरा गान करते हैं ना, जहां मुझे पुकारते हैं, मेरा गान करते हैं, मेरा कीर्तन करते हैं, हे नारद मैं हमेशा वहां मौजूद रहता हूं। तो जिस घर में लगातार कीर्तन होता रहेगा, भजन होता रहेगा, भगवान को तो वहां आना ही पड़ेगा। और जब आपके घर में भगवान आ जाएंगे तो क्या ग्रह, क्या नक्षत्र, क्या ज्योतिष, आपके घर में शुभता तो आती ही रहेगी। इसलिए भाई अपनी परंपरा को समझिए, जो हमारी परंपरा है, हमारे धर्म की जो ताकत है। आप नहीं गा सकते, सुबह कैसेट लगा दीजिए भजन कीर्तन का, सुबह गायत्री मंत्र चला दीजिए, सुबह विष्णु सहस्त्रनाम चला दीजिए, तो घर में सुंदर ध्वनि आती रहेगी ना, तो इससे घर में शुभता बढ़ती रहेगी। इस बीच एक दर्शक जुड़ रही हैं हमारे साथ दिल्ली से, उनसे बात करते हैं। बताइए।
आपको मेरी आवाज आ रही है?
हाँ जी, हेलो पंडित जी नमस्ते।
जी नमस्कार, बताइए।
हाँ जी पंडित जी, मेरे को अपने बारे में पूछना था।
डेट ऑफ बर्थ बताइए।
हाँ जी, तीस सितंबर।
तीस, थर्टी।
हाँ जी, थर्टी सितंबर।
हम्म
नाइन्टी फाइव।
1995। समय बताइए।
दोपहर में साढ़े बारह बजे।
कहाँ पे जन्म हुआ है बहन जी?
दिल्ली में।
पूछिए क्या प्रश्न है।
पंडित जी मेरे को ये एक तो ये पूछना था कि मैं क्या आगे जाके सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम दे सकती हूँ? और दूसरा मेरा स्वास्थ्य बहुत ठीक नहीं रहता, मुझे वो, वो भी पूछना था आपसे।
धनु लग्न है आपका, वृश्चिक राशि है आपकी। पहले आपके स्वास्थ्य वाले फैक्टर को देखते हैं। देखो ऐसा है, हार्मोनल इम्बैलेंस की समस्या, हार्मोन्स की समस्या और दूसरा पेट संबंधी समस्या की संभावना आपकी कुंडली में बनती है। जहां तक सिविल सर्विस की बात है, पहले मैं ये कहूंगा कि आप टीचिंग जॉब में कोई नौकरी करेंगी, पहले आप टीचिंग जॉब में जाइए, उसके बाद आप सिविल सर्विस की तैयारी करिएगा तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। पहले आप टीचिंग जॉब की कोशिश करें तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर दिखाई देता है। उसके बाद आप यूपीएससी की सिविल सर्विस की तैयारी कर सकती हैं। दिमाग बहुत अच्छा है, ब्रेन शार्प है आपका, बुद्धि अच्छी है, किस्मत भी अच्छी है, लेकिन मन बड़ा चंचल है, चिंता बहुत करती हैं, तनाव पालने की आदत है, जिस वजह से परफॉर्मेंस बहुत अच्छा नहीं हो पाता है। तो आप ऐसा करें, एक पीला पुखराज बनवा के पहन लेना, तकरीबन चार पांच रत्ती का पीला पुखराज सोने या पीतल की अंगूठी में, दाहिने हाथ की तर्जनी उंगली में, बृहस्पतिवार को सवेरे पहनने से आपको लाभ होगा।